हाय गाइस welcome और welcome back to my channel. मैं हूं Tamalika Pattanayak, आप लोगों के साथ और एक्साइटिंग वीडियो शेयर करने वाली हूँ। थंबनेल और टाइटल देख के आपने पता कर लिया होगा ये किस पे होने वाला है। हाँ, ये होने वाला है wedding guest makeup look जो मैंने क्रिएट किया है as you can see. So जल्दी से वीडियो की तरफ चलते हैं। तो स्किन प्रिपरेशन के मैंने लिया है ओजोन आयुर्वेदिक का ये बॉडी लोशन। मेकअप करने से पहले हमको अपना बॉडी का भी ख्याल रखना है और उसके लिए मैं अच्छे से अपने बॉडी को मॉइस्चराइज करती हूँ। विंटर में हमारा जो स्किन है और ज़्यादा ड्राई होता है, तो इसीलिए बहुत अच्छा एक बॉडी लोशन यूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मैं बहुत अच्छे से अपने बॉडी को मॉइस्चराइज़ करती हूँ daily with Ozone Ayurvedic body lotion. And बिल्कुल नॉन स्टिकी है, अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है और स्मेल भी इसका बहुत ज़्यादा अच्छा है एंड मुझे काफ़ी पसंद है। प्रोडक्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी, प्लीज़ चेकआउट कर लेना। नेक्स्ट मैंने लिया असफा हलाल का ये टोनर फॉर my face, उसको जस्ट मैंने पूरे अपने फेस में स्प्रे कर लिया है। नेक्स्ट मॉइस्चराइज़र के लिए मैंने लिया है बायोडर्मा का ये मॉइस्चराइज़र, बहुत एक अच्छा मॉइस्चराइज़र है एंड उसको जस्ट अपने पूरे फेस में अच्छे से अप्लाई कर दूंगी ताकि मेरा स्किन बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज रहे और जो मेरा बेस है वो बिल्कुल भी रूखी सूखी ना लगे, क्योंकि मेरा ड्राई स्किन है ऑब्वियसली। Then next मैंने लिया है मनीष मल्होत्रा का ये प्राइमर फ्रॉम माई ग्लैम, बहुत एक अच्छा हाइड्रेटिंग प्राइमर है विथ शिमर्स
एंड आपको थोड़ा सा वो ग्लोई वाला इफेक्ट देगा, इसीलिए मैंने चूज़ किया है इस प्राइमर को। एंड बहुत एक अच्छा प्राइमर है। नेक्स्ट मैंने लिया है फ्लावर ब्यूटी का ये फाउंडेशन, बहुत एक अच्छा फाउंडेशन है, perfect for wedding season guys. And just मैं उसको अपने पूरे फेस में अप्लाई कर दे रही हूँ एंड एंड बहुत अच्छे से जस्ट आपको ब्लेंड करना है। और ब्लेंड करने का टेक्निक जो है मैं हर वीडियो में अपने बोलती हूँ कि वन मिनट से लेके वन पॉइंट ट्वेंटी सेकेंड तक आपको जस्ट ब्लेंड करना है। जितना अच्छा ब्लेंड करोगे आपका बेस उतना ज़्यादा फ्लॉलेस और अच्छा दिखेगा। और ब्लेंडिंग इज़ द की आप बोल सकते हो मेकअप में। विदाउट ब्लेंडिंग आपका मेकअप बिल्कुल भी फ्लॉलेस और अच्छा नहीं दिखेगा अगर आपको एक अच्छा बेस चाहिए तो। नेक्स्ट मैंने लिया इनसाइट का ये कंसीलर, ये फुल कवरेज कंसीलर है, बहुत एक अच्छा कंसीलर है with this affordable price, I can say that. बहुत एक अच्छा कंसीलर है, आपको अगर ट्राई करना है तो आप ज़रूर ले सकते हो। एंड जिसको मैंने अपने यूजुअल प्लेसेस में अप्लाई कर दिया है, लाइक आईज़ में और जहाँ पे भी मुझे लगता है थोड़ा डार्क स्पॉट्स है कवर करना है वहीं पे मैंने अप्लाई किया है, माउथ के पास एंड थोड़ा सा अपने चीक्स पे। सो जस्ट आपको एक कंसीलर ब्रश या ब्यूटी ब्लेंडर से आप इसको अच्छे से ब्लेंड करोगे। सेम टेक्निक वन मिनट से लेके वन मिनट ट्वेंटी सेकेंड तक आपको जस्ट ब्लेंड करना है। एंड नेक्स्ट मैंने लिया है पैक का S D loose powder, banana powder sorry. तो जस्ट मैं अपने जहाँ पे भी मैंने कंसीलर अप्लाई किया है वहीं पे मैं अप्लाई कर दे रही हूँ। एंड नेक्स्ट मैंने लिया मिस क्लेयर का ये आईब्रो केक, स्पूली की हेल्प से मैं अपने आईब्रो कोम कर ले रही हूँ। Then एक ब्राउन और ब्लैक शेड को you know थोड़ा सा मिला जुला के जस्ट अप्लाई कर दे रही हूँ अपने ब्राउज में जस्ट अपने लाइन को ड्रॉ कर रही हूँ that's it और जस्ट गैप्स फिल कर रही हूँ जो आपको करना होता है आईब्रो बनाने के लिए। सेम तरीके से मैं दूसरा आईब्रो भी कंप्लीट कर लिया। नेक्स्ट मैंने लिया है दो eye shadow palette from Nykaa के। ऑटम स्पाइस से मैंने एक ऑरेंज शेड को अप्लाई कर किया है अपने क्रीज लाइन पे और वहाँ पे जस्ट ब्लेंड कर दूँगी। एंड पॉइजन एप्पल में से एक रेड मरून शेड को अपने आउटर we पे अप्लाई कर रही हूँ एंड अच्छे से प्लेस कर रही हूँ ताकि वो थोड़ा डेप्थ मिल सके और वहीं पे जस्ट आपको कॉन्सेंट्रेट करके ब्लेंड करना है। Then just मैं ब्लेंड करते जा रही हूँ वही मरून शेड को एंड then मैंने एक शिमर शेड लिया है पॉइजन एप्पल के पैलेट से, जो रेड शेड में जहाँ पे ज़्यादा अवेलेबल था वही पैलेट से। जस्ट मैं अपने ब्रश की हेल्प से अच्छे से मैं उसको कट क्रीज में बदल रही हूँ and as you can see मैं बहुत प्रिसाइसली काम कर रही हूँ ताकि बहुत एक अच्छा सा लुक क्रिएट हो जाए। Then next मैंने फिर से मरून शेड को अच्छे से डेप्थ देने के लिए और थोड़ा सा लेके आउटर we पे अच्छे से ब्लेंड करूँ एंड then maroon shade को मैं जस्ट अपने लोअर लैश लाइन पे अच्छे से ब्लेंड कर दी हूँ। नेक्स्ट मैंने श्योर का आईलाइनर लिया है एंड वहीं से मैं एक विंग बनाने की कोशिश कर रही हूँ। कोशिश क्या, वही कर रही हूँ एंड बहुत एक अच्छा सा विंग बनाने का मेरा मन था तो मैंने बना लिया एज you can see. मैंने फॉल्सीज भी लगा लिया off camera as you can see. Then next जो भी मेरे फेस पे पाउडर थे, एक्सेस पाउडर को जस्ट मैं रिमूव कर रही हूँ बफिंग ब्रश की हेल्प से। Then next मैंने लिया है माई ग्लैम का ये ब्रॉन्जर एंड वहाँ से मैं जस्ट अपने फेस को डेफिनेशन देने के लिए यूजुअल प्लेसेस पे अप्लाई कर दे रही हूँ ताकि मेरा फेस थोड़ा सा फ्लैट और शार्प दिखे एंड नोज़ पे थोड़ा सा फोरहेड पे जॉ लाइन पे अप्लाई करना है आपको। And as you can see बहुत एक अच्छा सा ये कॉन्टोर हो गया। एंड नेक्स्ट मैंने लिया है मेकअप रेवोल्यूशन का ये ब्लश एंड इसको मैं अपनी चीक्स पे, थोड़ा सा नोज़ पे और थोड़ा सा चिन पे अप्लाई कर दे रही हूँ, दैट्स इट. नेक्स्ट मैंने लिया है मिस क्लेयर के ये सेटिंग स्प्रे सारे प्रोडक्ट को अच्छे से सेट करने के लिए जो मैंने मेकअप लगाया है ताकि इधर से ना हिले। Then next मैंने लिया माई ग्लैम का ये मस्कारा, बहुत एक अच्छा मस्कारा है, वाटरप्रूफ नहीं है लेकिन बहुत काम का है, बहुत अच्छे से आपके लैशेज को लेंथ और वॉल्यूम देता है जो मुझे काफ़ी पसंद है। नेक्स्ट मैंने लिया lipstick in the shade Nykaa का वेकअप मेकअप, जस्ट मैं उसको अप्लाई कर दी हूँ। उसके ऊपर मैंने लिया मिस क्लेयर का ये शेड ज़ीरो वन, तो मैंने सोचा क्यों ना इसको थोड़ा सा मरून बना लेते हैं विद दिस कॉम्बो. ये काफ़ी you know light maroon हो गया बिकॉज़ ये डार्क मरून था तो मुझे थोड़ा सा वैसा ही चाहिए था, तो जैसा मुझे चाहिए था वैसा मिल गया दोनों को मिला के। नेक्स्ट मैंने हाइलाइटर के लिए स्विस ब्यूटी का ये हाइलाइटर एंड अपने फेस के हाईएस्ट पॉइंट्स पे अप्लाई कर दे रही हूँ, चीक बोन्स पे, नोज, क्यूपिड बो, चिन, थोड़ा सा फोरहेड में, ताकि और फेस चमकना चाहिए, सो इसीलिए। This is my complete look, आप देख सकते हो बहुत एक अच्छा लुक क्रिएट हुआ है मुझे लग रहा है। आपको ये लुक कैसा लगा आप बता सकते हो। एंड इसको मैंने बिंदी के साथ भी दिखाया है आप लोगों को, बिंदी के साथ भी बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मैं चलती हूँ। Okay bye.